नमस्ते दोस्तों मैं आज आप लोगों के सामने एक नई वीडियो लेकर आ गया हूं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जो दिल्ली सरकार जो अपने E coupon से राशन दे रही थी और आप लोगों ने पूछा क्या जो November तक केंद्र सरकार free ration देगी जिसमें 5 किलो गेहूं या फिर चावल और 1 किलो चना होगा, वो उस कूपन के द्वारा मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसी वीडियो में आपको जवाब मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में मेन जो हमारा कंटेंट है वो लोगों ने पूछा है कि भैया ये जो जून का राशन हमें मिला नहीं है, लेकिन क्या इसी कूपन से हमें जो केंद्र सरकार का November तक का free ration है वो मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको एक वीडियो दिखा देता हूँ, उस वीडियो से क्लियर हो जाएगा और जो कि आप लोगों को बाकी समझ नहीं आएगा वो मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, तो चलिए पहले वीडियो को देख लेते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ आपको इस वीडियो में कि देखिए जो जिन लोगों का राशन कार्ड नहीं बना हुआ है दोस्तों, उन लोगों को जो सरकार मोदी सरकार देगी फ्री में राशन, वो क्या है उसका तरीका वो मैं आपको बताता हूँ। और जो हमारी वीडियो बनाने का पर्पज़ है वो भी मैं आपको समझा दूँगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ लिखा हुआ है बिना राशन के, ठीक है ना, बिना राशन कार्ड के इस तरह लोग मुफ्त में ले सकते हैं 5 किलो गेहूं या फिर चावल उसके बदले। ठीक है, देखिए केंद्र सरकार ने कहा है कि जिनके पास राशन कार्ड नहीं है उनको भी 5 किलो गेहूं या फिर चावल मुफ्त दिया जाएगा, 1 किलो चना और उसके साथ दिया जाएगा। ठीक है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का जो भाग 2 है इसी के तहत है दोस्तों ये। ठीक है, आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको जो मेन जो हमारा वीडियो का पर्पज़ है वो मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। थोड़ा नीचे आने के बाद ये देख लीजिए एक बार। देखिए रामविलास पासवान के मुताबिक जो हमारे खाद्य मंत्री हैं, अगर किसी के पास राशन कार्ड नहीं है तो उसे अपना आधार ले जाकर रजिस्ट्रेशन कराना होगा, जिसके बाद उन्हें एक स्लिप दिया जाएगा। उस स्लिप को दिखाने के बाद उन्हें मुफ्त अनाज मिलेगा। इसके लिए राज्य सरकारों की भी जिम्मेदारी तय की गई है। राज्य सरकारें गरीब मजदूरों को, ठीक है, मजदूरों को मुफ्त में जो राशन मुहैया कराने वाली है वो भी सुनिश्चित किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपको देखिए लास्ट में ये लास्ट की लाइन थोड़ा आपको याद दिला दूँ, एक मिनट दोस्तों, सॉरी, ये लास्ट की लाइन देख लीजिए एक बार कि इसके लिए राज्य सरकारों की भी जिम्मेदारी तय की गई है। ठीक है दोस्तों, एक बात समझ लीजिए कि राज्य सरकारों को दिया गया है। तो जो आप लोगों का डाउट है कि कूपन से राशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो मतलब कि जब राज्य सरकारों की ड्यूटी लगा दी गई है तो फिर तो आपको उस कूपन से राशन मिल सकता है। ये अभी कुछ क्लियर नहीं है, लेकिन हाँ जहाँ तक मुझे लगता है कि मिल सकता है। अब मैं आपको बता दूँ, थोड़ा इसके नीचे आइए, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, एक बार यहाँ देखिए, ऐसे जिन लोगों ऐसे में जिन लोगों के जो राशन कार्ड नहीं बना हुआ है उन्हें प्रति व्यक्ति 5 किलो जो राशन और 1 किलो चना मिलना था, अब वो क्या होगा कि अब November तक महीने में मिलेगा। ठीक है दोस्तों, केंद्र सरकार का मानना है कि इससे 8 करोड़ प्रवासियों को जो मजदूर हैं उनको फ़ायदा मिलेगा। इससे कई सारे जो राज्य इस जो स्कीम को है क्या है ना कि कई सारे जो राज्य सरकारें हैं वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ज़रिए योजना का लाभ दिला रही हैं। ठीक है, अब ये फ्रेंड्स वीडियो का जो मेन कंटेंट है, जो हमारा है पर्पज़, उसको मैं यहाँ पर देखिए, दिल्ली सरकार ने इसके लिए अलग अलग से एक ऑनलाइन सेवा की शुरुआत की थी। ठीक है, जिनमें अप्लाई करने के बाद उन्हें राशन मिल रहा है। ठीक है दोस्तों, यहाँ आपको गौर तलब करने वाली बात यहाँ पर यह है कि यहाँ पर आप ये देख पा रहे हैं जो ये चीज़ लिखी हुई है कि दिल्ली सरकार, ये देख लीजिए एक बार, दिल्ली सरकार ने इसके लिए अलग अलग ऑनलाइन सेवाएं शुरू की हैं। देखिए, आपने एक ई डिस्ट्रिक्ट पे अपना राशन कार्ड अप्लाई किया होगा और एक जनता संवाद पर आपने राशन के कूपन को अप्लाई किया होगा। देखिए दोस्तों, अब आप मेरी पूरी बात समझ लीजिए कि जो लोग हैं, जिन लोगों ने राशन का कूपन भरा है, जब दिल्ली सरकार के हाथ में वो बात आ जाएगी तो वो अपने उन्हीं कूपन के मतलब जो कूपन हैं उन्हीं के ज़रिए आगे कूपन को बढ़ाएगी और आपको राशन देगी। तो चलिए दोस्तों, मैं अब आपको आगे की जानकारी देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हम लोगों ने वीडियो को देख लिया है। ठीक है, जिन लोगों को पूरी बात समझ ना आई हो एक बार वीडियो को फिर से बैक करके देख लीजिएगा। देखिए दोस्तों, वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो आप लोगों को पूरी जानकारी नहीं मिलेगी। मैं आपको बता देता हूँ, स्किप करके पूरी वीडियो देखिए, स्किप मत करिएगा। ठीक है दोस्तों मैं आपको बता दूं मेन कंक्लूजन क्या है इसका। देखिए, जो दिल्ली सरकार का जून का राशन था वो उन्होंने बताया है कि फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं थी, इसलिए उन्होंने जून का राशन नहीं दिया है और जिन लोगों ने नया आवेदन किया उनको जून का राशन आ गया था। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूँ जो केंद्र सरकार का राशन है, ठीक है, केंद्र सरकार का जो November तक का राशन है उसमें आपको राशन जो कूपन का राशन, कूपन के द्वारा राशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये आपको मैं बता देता हूँ। देखिए, हमने वीडियो में देखा है कि जो केंद्र सरकार ने राशन को बांटने की जिम्मेदारी दी है वो क्या किया है, उस राशन को उसने हर राज्य सरकार को सौंप दिया है। अब देखिए, यहाँ दो बातें सामने आ रही हैं। एक बात तो ये है कि दिल्ली सरकार के पास राशन की कमी थी, जो उसके फाइनेंशियल कंडीशन थी उसकी कमी थी। ठीक है दोस्तों, उस चक्कर में वो राशन नहीं दे पा रही थी। लेकिन अब जब उसके पास राशन आ गया है तो वो उसको कोई दिक्कत ही नहीं है, वो अपने कूपन को कंटिन्यू कर सकती है और उसी से फ्री का राशन दे सकती है। बिना राशन कार्ड वाले लोगों को भी अब राशन मिल सकता है उसी कूपन से, क्योंकि जो प्रॉब्लम दिल्ली सरकार के सामने थी वो प्रॉब्लम मुझे लगता है सॉल्व होने वाली है। तो दोस्तों, मेरा कंक्लूजन तो यही निकला कि हो सकता है आपको कूपन से भी फ्री वाला जो राशन है वो बिना आधार का, बिना आपके राशन कार्ड के भी मिल जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों मेन तो बात यही है। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों अगर आपको और भी नई नई जो अपडेट है राशन की वो अगर आपको चाहिए तो मैं आपको बता दूंगा, आगे भी हम अपनी वीडियो डालेंगे इसी पर। ठीक है दोस्तों, तो आपने हमारी वीडियो को देखा उसके लिए thank you.